नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अर्पित और आज के इस वीडियो के अंदर हम Flamingo की पोएम कीपिंग क्वाइट को पढ़ने वाले हैं। तो दोस्तों हम देखते रहिए इस वीडियो को और इस वीडियो के अंदर हम बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को भी यहाँ पर सॉल्व करने वाले हैं जिनकी एग्जाम में आने की प्रोबेबिलिटी बहुत ही ज़्यादा है। तो यार इस वीडियो के अंदर हम लेटेस्ट सिलेबस के अनुसार यहाँ पर चलने वाले हैं और साथ ही इस वीडियो के अंदर मैं आपको कंप्लीट इमेजेस के माध्यम से लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन बताने वाला हूँ और साथ ही यहाँ पर हम बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को भी यहाँ पर सॉल्व करेंगे जिसमें previous year question, sample paper question, extra paper question, then इसके बाद मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, आपके लिए कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी रहेंगे। तो बिल्कुल यार अच्छे से आप इस वीडियो को देखिएगा। आइए स्टार्ट करते हैं हमारे इस वीडियो को। तो आइए अब हम स्टार्ट करते हैं Flamingo की थर्ड पोएम जिसका नाम है कीपिंग क्वाइट और इस पोएम को लिखा है पाब्लो नेरुदा जी के द्वारा। यार एक बहुत ही महान राइटर हैं जिनको नोबेल प्राइज़ से भी यहाँ पर नवाजा गया है। चिली कंट्री से बिलोंग करते हैं इसलिए इनको चिलियन पोएट यहाँ पर लिखा गया है। और जब ये लिखते हैं तो माना जाता है कि ग्रीन इंक का यहाँ पर प्रयोग करते हैं जो कि एक सिंबल है डिज़ायर और होप का। बढ़ते हैं आगे और जो इनकी राइटिंग होती है यार बहुत ही ज़्यादा सिंपल रहती है एंड इसके अंदर ये एम्फेसिस करते हैं इंट्रोस्पेक्शन और रेट्रोस्पेक्शन का। इंट्रोस्पेक्शन मतलब अपनी आत्मा को टटोलना और देखना कि जो प्रेजेंट में हमने एक्शन किए हैं क्या वो हमने सही एक्शन किए हैं या फिर नहीं। और रेट्रोस्पेक्शन मतलब जो हमने पास्ट में यहाँ पर चीज़ें करी है उसको एक बार एनालिसिस करना कि क्या हमने सब कुछ सही तो किया है ना, और अगर सही नहीं किया तो उसको रेक्टिफाई करने की कोशिश करना, पश्चाताप करना। नाउ पोएट यहाँ पर एक और चीज़ पर एम्फेसिस करता है वो है सोल सर्चिंग, मतलब अपनी आत्मा को टटोलना और ये एनालिसिस करना कि क्या हम सब कुछ सही तो कर रहे हैं ना। और पोएट ये भी चाहता है कि सब कुछ एकदम शांति में रहे, पीस में रहे और एकदम भाईचारे की भावना से सारी चीज़ें आगे बढ़े। नाउ एक बार अब जल्दी से इस पोएम का एक क्विक इंट्रोडक्शन मैं आपको दे देता हूँ जिससे आपके मैसेज, थीम ये वाले क्वेश्चन यहाँ पर आराम से डील हो जाएंगे। सो कीपिंग क्वाइट को पाब्लो नेरुदा ने लिखा है, यही इनका पेन नेम है। इनका बहुत ही बड़ा सा नाम है जो कि आपको एनसीईआरटी की स्टार्टिंग में देखने को मिलेगा जब आप इस पोएम के ऊपर वाले उस सेक्शन को पढ़ोगे अबाउट द पोएट के अंदर। नाउ यहाँ पर जो पाब्लो नेरुदा है वो डिस्कस करते हैं need of maintaining peace and silence, कि क्यों यार हमें शांति की यहाँ पर आवश्यकता है, एकदम सन्नाटे की आवश्यकता है। वो स्ट्रेस करते हैं कि बिल्कुल we have to be quiet and harmless to human being, है ना। तो हमें एनवायरनमेंट, एनिमल्स और ह्यूमन बीइंग के प्रति हार्मलेस रहना है, उनको बेफालतू में मारना नहीं है। और वो यहाँ पर सजेस्ट करते हैं कि अगर हमें पीस और हारमोनी को मेंटेन करना है तो ये बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि हम आत्मा का निरीक्षण करें, हम इंट्रोस्पेक्शन करें।
तो अब हम लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन को देखेंगे एंड यहाँ पर सबसे पहले राइमिंग स्कीम को अगर हम देखें तो जो भी यार अपने लास्ट वर्ड्स रहते हैं, अगर वो कहीं ना कहीं राइम कर रहे होते हैं तो वहाँ पर राइमिंग स्कीम बनती है, नहीं कर रहे तो नहीं बनती। जैसे twelve still earth language second much, भाई सब कोई राइमिंग नहीं हो रही है। सो यहाँ पर हम बोलेंगे कि ये एक फ्री वर्ड्स है, मतलब कोई भी राइमिंग स्कीम नहीं है इस पोएम के अंदर। फर्स्ट स्टेंजा आपकी स्क्रीन पर है। Now we will count up to twelve and we will keep all still. For once on the face of the earth, let's not speak in any language. Let's stop for one second and not move our arm so much. तो क्या यहाँ पर बोला जा रहा है, तो पॉइंट्स मैं आपको बता दूंगा। मैं पोएट सभी से बोलता है कि आपको अपने दिमाग में बारह तक गिनती गिननी है और यहाँ पर जो नंबर बारह है वो रिप्रेजेंट करता है आवर्स को, है ना, क्योंकि बारह घंटे रहते हैं। आप क्लॉक में जब देखेंगे तो आपको बारह तक का सिंबल देखने को मिलेगा। Then इसके बाद बारह ही महीने रहते हैं एक ईयर में, तो बारह एक तरह से टाइम को यहाँ पर डिनोट कर रहा है ना। वो चाहता है कि हम सभी इस पूरे टाइम में काम रहें और स्टिल रहें। Now people across the nations, वो सभी क्या हो जाएं, एक दूसरे से यूनाइट हो जाएं और वो यहाँ पर कोई भी भाषा ना बोले। यहाँ पर जो पोएट है उसने बोला है कि यार ये लैंग्वेज जो है ना, यही सबसे बड़ा बैरियर है और अगर यहाँ पर अलग-अलग भाषाएं नहीं होंगी, है ना, जैसे हिंदी, गुजराती, पंजाबी, सिंधी, मराठी, then Arabic भाषा, फिर आपकी है ना अलग-अलग प्रकार की भाषाएं हैं, और यही क्या करती है, एक प्रकार का डिफरेंस क्रिएट करती है। सोच के देखो कि अगर एक तरह की भाषा होती पूरी दुनिया में तो कितना बेस्ट होता। सो, यहाँ पर वो बोलता है कि ये जो लैंग्वेज है यही यहाँ पर एक बैरियर क्रिएट करती है। Rather they shall keep quiet and speak the language of silence, है ना। तो वहाँ पर वो क्या करें, बिल्कुल सन्नाटे की बोली बोलें, सन्नाटे की भाषा बोलें, मतलब भाषा बोले ही ना। Then this will bring unity among all the humans on the face of earth. तो इस पूरे पृथ्वी पर सभी लोग एकदम यूनाइट हो जाएंगे। For at least one moment no one shall move his arm either कुछ भी सिग्नल करने के लिए, फाइट करने के लिए, एक दूसरे से आर्ग्यू करने के लिए, किसी भी चीज़ के लिए आपको अपने आर्म्स को यूज़ नहीं करना है, है ना। तो यहाँ पर आर्म्स का मल्टीपल मीनिंग्स निकल रहे हैं। एक आर्म्स होता है फायर आर्म, है ना, मतलब आपको हथियार यूज़ नहीं करने हैं, और एक और आर्म है कि आपको अपने हाथ पैर भी नहीं चलाने किसी से लड़ाई झगड़ा करने के लिए। यहाँ पर लिटरेरी डिवाइस का प्रयोग किया गया है एलिट्रेशन। सो एलिट्रेशन मतलब क्या होता है, जब दो जो वर्ड्स हैं वो आगे के रिपीट होते हैं। जैसे we will में आप देखेंगे तो डब्ल्यू की जो साउंड है वो रिपीट हो रही है और वो भी एकदम कॉन्जिक्यूटिव शब्दों में, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, एलिट्रेशन हो जाएगा। पूरा शब्द ही अगर रिपीट होता है तो उसको अपन रिपीटेशन बोलते हैं। देन सेकेंड स्टेंजा है कि it would be an exotic moment without rush engine and we would all be together in sudden strangeness. Fisherman in the cold sea and the man gathering salt would look on his hurt hands. तो यहाँ पर यही बोला गया है कि when everything will come to an stand still, सब कुछ एकदम रुक सा जाएगा, तो यार एक रेयर सिचुएशन रहेगी। और इस सिचुएशन को अभी अभी हमने एक्सपीरियंस किया था कोरोना में, है ना, जहाँ पर सब कुछ एकदम रुक सा गया था।
एंड uh, कोई यहाँ पर किसी रश में नहीं था, गाड़ियाँ नहीं चल रही थी एंड एवरी वन एकदम काम क्वाइट घर पर थे, यूनाइटेड थे एंड uh, एकदम स्ट्रेंज सा एटमॉस्फेयर बन गया था ना। तो कोरोना से हम इसको रिलेट कर सकते हैं। It will be strange because ये कभी पहले नहीं हुआ। डेफिनेटली भाई साहब, ऐसा कभी सन्नाटा पहले हुआ नहीं था कि पूरी दुनिया रुक गई है। No person would be harming other living beings, है ना, कोई किसी को हार्म नहीं करेगा। एंड uh, और फॉर फूड और अर्न his livelihood, है ना, जो भी काम है सब घर से यहाँ पर हो रहा था कोरोना के टाइम में भी। All the people who work endlessly will get some time to look upon their injuries, है ना, जैसे जो मजदूर वर्ग है वो भी अपनी इंजरीज को देख पाएगा कि अच्छा हाँ यार बहुत काम किया है एंड बहुत अचीव कर लिया है लाइफ में, एंड uh, कोई किसी को भी डैमेज यहाँ पर कॉज नहीं करेगा। लिटरेरी डिवाइसेस यहाँ पर we would है ना, W W, sudden strangeness S repeat हो रहा है, his hurt hand H repeat हो रहा है, तो यहाँ पर एलिट्रेशन लग जाएगा। नेक्स्ट है अपने पास third stanza, those who prepare green wars, wars with gas with fire, victory with no survivors, would put on clean clothes, walk about their brother in the shade and do nothing. What I want should not be confused with total inactivity, and life is uh, what is about. I want no truck with death. So इसमें एक्सप्लेन किया गया है कि वो लोग जो कि इस ग्रीन वेल्थ ऑफ नेचर को, एनवायरनमेंट को एक्सप्लॉइट करते हैं, डिफॉरेस्टेशन करते हैं ना, मतलब बिना किसी वापस पेड़ लगाने के इंटेंशन से पेड़ को काटना, उसको डिफॉरेस्टेशन बोला जाता है। माइनिंग की जाती है ना, तो वहाँ पर माइनिंग से भी क्या होता है, बैलेंस ऑफ the earth बिगड़ता है। जैसे अभी आपने सुना होगा बक्सवाहा जंगलों में डायमंड की माइनिंग करने के लिए सारे पेड़ को काटा जा रहा था, है ना, सो वो अभी बहुत न्यूज़ में चल रहा था। सो, ये जो है माइनिंग करना, डीप सी में फिशिंग करना है ना, उससे क्या होगा, आप मराइन इकोसिस्टम को हार्म कर रहे हो। Soldiers who use weapon to kill fellow human beings, है ना, लोग मानव ही मानव को यहाँ पर मार रहा है, तो इन सभी को भी यहाँ पर टाइम मिल जाएगा और ये इंट्रोस्पेक्ट कर पाएंगे, आत्मनिरीक्षण कर पाएंगे into the consequences of their action, कि इनके एक्शन से क्या यहाँ पर कॉन्सिक्वेंसेज हो सकते थे। They are mainly doing their job और फॉलोइंग ऑर्डर्स, ठीक है, तो ये तो अपना जॉब ही यहाँ पर कर रहे हैं और ऑर्डर्स को फॉलो कर रहे हैं। He wants them to put new clothes, वो चाहता है कि सभी लोग ये एक्सप्लॉयटेशन भरे कपड़ों को छोड़ें और नए कपड़े यहाँ पर पहनें और एक नया अप्रोच इस लाइफ के प्रति अपनाएं और रियलाइज़ करें कि भाई आप जब लोगों को मारते हो तो वो कोई जीत नहीं है, है ना। जैसे वॉर होता है तो वॉर में फॉर एग्जांपल इंडिया और किसी दूसरी कंट्री का वॉर हो रहा है, तो इंडिया ने सामने वाली कंट्री के 500 सोल्जर्स मार दिए और सामने वाली कंट्री ने भारत के 100 सोल्जर्स मार दिए। तो इससे क्या होगा, अब भले at the end of the day कोई जो कंट्री है वो बोल दे कि हम जीत गए, लेकिन यार जो वो 600 सैनिकों को लॉस हुआ है वो तो कितना बड़ा मानव लॉस हो चुका है, है ना। और वो 600 सैनिक सिर्फ डायरेक्टली इम्पैक्ट नहीं हुए हैं, उनके रिलेटेड जो उनकी फैमिली मेम्बर्स थे, जो उनके एक्वेंटेंसेस थे, तो उन सभी पे भी फ़र्क पड़ा है। तो मारना कभी भी क्या है, एक फाइनल सोल्यूशन नहीं है, कोई विक्ट्री नहीं है।
He wants all of us to be united, है ना, हम सभी यूनाइटेड रहें और अपने दुश्मनों को भी एकदम दोस्त बना लें, भाई बना लें, हम भाईचारे को, पीस को, यूनिटी को प्रमोट करें। Now he does not want us to stop our work, है ना, वो ये नहीं चाहता कि भाई अपना काम धंधे से रिज़ाइन कर दो और बिल्कुल निठल्ले घर पर बैठ जाओ, तो ऐसा नहीं करना है। काम धंधा तो आपको करना ही है, लेकिन हाँ आप अपने रिजल्ट्स को इस टाइम में एनालिसिस करें कि जो आप यहाँ पर कार्य कर रहे हैं, डीड्स मतलब जो भी आप कार्य कर रहे हैं, क्या उसके क्या परिणाम हो रहे हैं, क्या वो फ़ायदेमंद है या नुकसानदायक है। अब यहाँ पर लिटरेरी डिवाइस में वही एलिट्रेशन का यूज़ हो रहा है, words with W, clean cloth C. Assonance मतलब क्या होता है, जब वॉवेल्स का यूज़ किया जाता है कॉन्सिक्यूटिव शब्दों में, तो जैसे यहाँ पर है victory with no survivors would put on clean clothes and walk about their brothers, है ना, तो यहाँ पर, uh, सर्वाइवर्स, वुड, नो, है ना, तो यहाँ पर ओ वोवेल का बहुत ज़्यादा प्रयोग किया गया, इसलिए अपन इसको एजोनेंस बोल देते हैं। जनरली एग्जाम में एजोनेंस कम ही आता है। Repetition use of world war, जब वॉर का बार बार यूज़ किया जा रहा हो तो उसको अपन क्या बोल देंगे, रिपीटेशन। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हो wars with fire, wars with gas, green wars, तो ऑलमोस्ट एक ही लाइन में दो तीन बार वॉर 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 शब्द का प्रयोग कर लिया गया है, तो ये हो जाएगा अपने पास रिपीटेशन, है ना। रिपीटेशन में ये ज़रूरी नहीं कि कॉन्जिक्यूटिव हो, अगर उस लाइन में भी रिपीटेड है तो रिपीटेशन हो जाता है। फोर्थ स्टेंजा है कि if we were not so single minded about keeping our lives moving and once could perhaps a huge silence might interrupt this sadness and never understand ourselves and of threatening ourselves with death. तो यहाँ पर क्या है कि जितने भी यार ह्यूमन बींग्स हैं वो क्या कर रहे हैं, काम कर रहे हैं एंडलेसली, और उनका एम बस यही कि कैसे न कैसे हमारा कार्य पूरा हो जाए। They are driven by the targets, उनको टारगेट्स दे दिए जाते हैं एंड, um, है ना, एक तो कंपनी वाले लोग भी टारगेट देते ही हैं, साथ ही एक जीवन जीने का, है ना, सर्वाइवल का टारगेट है उनके पास, and the threat of death, और मौत का भय। So they are in a mad rush, है ना, बिल्कुल एक मैड सी रश में हो कि बस यार कैसे भी कार्य यहाँ पर कंप्लीट करना है, पर बिल्कुल वर्क लाइफ बैलेंस नहीं है। And they says that perhaps if they will pause for a while, अगर हम कुछ uh, देर के लिए रुक जाते हैं, अप्रिशिएट करते हैं अपने अचीवमेंट्स को, और uh, है ना, हम बिल्कुल ये देखते हैं कि यार कितने हमने यहाँ पर uh, चीज़ों को अचीव कर लिया है अब तक, तो डेफिनेटली लाइफ बहुत ज़्यादा खुशनुमा हो जाएगी। He suggests that by keeping quiet we will be able to understand the true purpose of our life, और हमारे जीवन का हम एक सही पर्पस यहाँ पर से खोज पाएंगे। एलिट्रेशन यहाँ पर यूज़ हो रहा है वी वर में, तो डब्ल्यू यहाँ पर रिपीट हो रहा है। लास्ट स्टेंजा है, perhaps the earth can teach us as when everything seems dead later proves to be alive, now I will count up to 12 and you will keep quiet and I will go. So यहाँ पर पोएट ये सजेस्ट करता है कि अब हमें पृथ्वी से भी यहाँ पर सीख लेनी चाहिए।
जैसे जब अर्थ है तो वो भी यहाँ पर चेंजेस उसके अंदर होते हैं ना। विंटर सीज़न में सब कुछ एकदम फ्रीज हो जाता है, समर सीज़न आता है, रेनी सीज़न आता है। तो यहाँ पर जो अर्थ का काम है वो कंटिन्यूस चलता रहता है और अर्थ हमेशा साइलेंटली अपना काम करती है ना। कभी ऐसा नहीं होगा कि अर्थ ढिंडोरा पीट रही है ना, विंटर सीजन के पहले ढोल लेके अर्थ आ गई, सुनो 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 विंटर सीजन आने वाला है ना, सब अपने अपने ठंड वाले कपड़े निकाल लें। नहीं भाई साहब, अर्थ ऐसा नहीं करेगी, वो चुपचाप अपने काम करती रहेगी। सिमिलरली हमें भी यहाँ पर क्या करना है, अपने काम एकदम चुपचाप करना है, टेकिंग अ पोज और इंट्रोस्पेक्ट करना है अपनी लाइफ के अंदर। इससे हमें एक नया जीने का मकसद मिलेगा, हम यहाँ पर अंडरस्टैंड कर पाएंगे true purpose of our life और ये बिल्कुल एक प्रकार से रीबर्थ होगा, है ना। जैसे कोरोना के बाद बहुत सारे लोगों के अंदर एक नई जान सी आ गई थी, है ना, क्योंकि उन्होंने बिल्कुल वो घर पे रहे, इंट्रो इंट्रोस्पेक्ट रेट्रोस्पेक्ट किया, सोल सर्चिंग किया और रिजुविनेट होके वापस से वो जब आए तो बहुत अच्छे से उन्होंने परफॉर्म किया। Now poet ने कन्वे किया to all the people the purpose of his message, है ना, अपने मैसेज का पर्पस यहाँ पर कन्वे किया गया। He asked them once to take a pause, है ना, कि आप सभी रुकें। वो काउंट करेगा बारह तक और सीन के बाहर निकल जाएगा। Keeping the scene open for everyone, है ना, सभी के लिए सीन खुला रहेगा ताकि वो इस पीसफुल टाइम को एक्सपीरियंस कर पाएँ। तो इस प्रकार से वाली जो पोएम होती है यहाँ पर समाप्त होती है, है ना। कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में बताना है। अब हम इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे। इसके पहले आपको एक अपडेट बता देता हूँ कि मैं आपको अनअकैडमी पर पढ़ाता हूँ और अगर आप चाहते हैं कि आप इसका प्लस सब्सक्रिप्शन लें तो यार अभी एक बहुत ही कमाल का ऑफर चल रहा है जहाँ पर ट्वेंटी परसेंट ऑफ आपको मिलेगा आपके प्लस के सब्सक्रिप्शन पे। सत्रह से बाईस जुलाई तक ये ऑफर वैलिड है और लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। यूज़ कीजिएगा आप कोड APpedia जो कि अनलॉक कोड है, जिससे आपको बिल्कुल ट्वेंटी परसेंट यहाँ पर डिस्काउंट मिल जाएगा। और अगर आप बाद में भी इस वीडियो को देख रहे हैं तो भी कोई टेंशन की बात नहीं है, आप लिंक्स को चेक करके जो भी उस टाइम पे बेस्ट पॉसिबल डिस्काउंट्स आपके लिए रहेंगे वो अप्लीकेबल हो जाएंगे। बढ़ते हैं हम आगे और कुछ एक्सपेक्टेड क्वेश्चन हम यहाँ पर देख लेते हैं कि बारह तक काउंट करने से क्या यहाँ पर हम अचीव कर पाएंगे। सर देखो, जब हम बारह से काउंट करेंगे तो इससे हमें कुछ टाइम मिलेगा जिसमें हम हमारे डीड्स को, हमारे कर्मों को एनालाइज कर पाएंगे और हम देख पाएंगे कि यार हमारी एक्टिविटीज़ से क्या रिजल्ट यहाँ पर हो रहा है। पीपल इन दिस जो वर्ल्ड हैं जो कि वॉर्स में और अदर है ना एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व हैं जहाँ से इन्वायरमेंट को डैमेज हो रहा है, तो वो भी अपने वहाँ पर इंट्रोस्पेक्ट करेंगे। And unfortunately this is taking all of us towards our end, है ना। और अगर हम ऐसे ही डिस्ट्रॉय करते रहें तो, तो भाई साहब हम बिल्कुल अंत की तरफ पहुंच जाएंगे। तो इसलिए अगर हम कुछ टाइम लेके इंट्रोस्पेक्ट करते हैं तो हमें एक नया पर्सपेक्टिव हमारे जीवन में मिलेगा। Do you think poet advocates total inactivity in death? क्या पोएट टोटल इनएक्टिविटी की बात करता है? नहीं भाई साहब, पोएट कभी भी टोटल इनएक्टिविटी की बात नहीं करता है। पोएट तो बस हम यही चाहता है कि हम थोड़े देर के लिए रुकें, एनालाइज करें और वापस से अपने काम में कंटिन्यू करने लग जाएं।
एक प्रैक्टिस क्वेश्चन आपके लिए, आप इसको कमेंट बॉक्स में आंसर कीजिएगा। What is the sadness that the poet refers to in the poem. तो इसका आंसर आपको पीडीएफ में मिल जाएगा, पीडीएफ आप डाउनलोड कर लीजिएगा। कुछ एमसीक्यूज के टाइटल ऑफ द पोएम क्या सजेस्ट करता है, तो ये सजेस्ट करता है कि आपको मेंटेन करना है साइलेंस। पोएम स्पीक अबाउट क्या है, सो पोएम स्पीक करता है about the necessity to be happy, नहीं, necessity to introspect, understand and have feelings of brotherhood, तो ऑप्शन बी। Counting up to twelve क्या सिग्निफाई करता है, तो ये सिग्निफाई करता है, पहले तो सिग्निफाई करता है आवर्स, मंथ्स और ये सारी चीज़ों को, और कैसे हेल्प करेगा, ये हेल्प करेगा हमें पीस और हार्मनी क्रिएट करने के लिए। दो प्रश्न थे तो सभी मिला के इसका आंसर बन पाएगा, ऑल इसका आंसर रहेगा। पोएट का पेन नेम क्या है, Pablo Neruda. Then style of the poem क्या है, तो पोएट हमने देखा ही था जब अबाउट द पोएट पढ़ा था कि वो डिज़ायर एंड होप को यहाँ पर दर्शाता है। एसेंस क्या है, मैसेज यहाँ पर यही कि इंट्रोस्पेक्शन और रेट्रोस्पेक्शन अपने को करना है पीसफुल एंड हार्मनी के लिए, option number A. Poet feel करता है needed to be at peace, तो आपको क्या करना है, सोल को सर्च करना है, ठीक है, अपनी आत्मा का निरीक्षण करना है। अकॉर्डिंग टू पोएट बैरियर्स कौन क्रिएट करता है, तो लैंग्वेज बैरियर क्रिएट करती है। डिस्ट्रॉइंग द एनवायरनमेंट, सो क्या डिस्ट्रॉय करता है एनवायरनमेंट, बिल्कुल बिना सोचे गए एक्शंस, वायलेंट एक्शन और बिना सोचे गए कुछ बोल देना, तो ये सारी चीज़ें एनवायरनमेंट को डिस्ट्रॉय करती है, hence option D. Why does poet ask people not to speak, क्योंकि यार जब वो बोलेंगे तो it will create barriers, obstacles in the form of misunderstanding हो जाएगी लोगों के बीच में, और फिर वो लड़ाई झगड़ा होगा, क्योंकि लड़ाई झगड़े की हमेशा स्टार्टिंग कहाँ से होती है, जब uh, लोग क्या करते हैं, लोग एक दूसरे से बात करते हैं, बातों बातों में लड़ाई हो जाती है, फिर हाथामारी होती है, है ना, हाथापाई होती है। एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चन है कि what is the significance of number twelve, तो ट्वेल्व क्या नंबर करता है, सो ट्वेल्व टाइम को डिनोट करता है। Which two activities does the poet want us to stop, तो पोएट क्या चाहता है, स्पीक एंड मूव, है ना, सो हम बिल्कुल स्पीक भी ना करें और मूव भी ज़्यादा ना करें। नेक्स्ट है what does poet mean by let's not speak in any language, तो अभी लाइट चली गई, थोड़ा सा वो हो रहा होगा, है ना, काला काला हो गया होगा, तो थोड़ा सा मैं ब्राइटनेस बढ़ा देता हूँ ऐसे, yes. So what does the poet mean by let's not speak in any language, तो पोएट क्या चाहता है, पोएट चाहता है हमें टू बी साइलेंट। पुन पुन मतलब होता है जब एक शब्द को दो प्रकार से यूज़ किया जाता है, तो यहाँ पर जैसे आर्म्स को दो तरीके से यूज़ किया गया है, एक तो ह्यूमन आर्गन, एक डिस्ट्रक्टिव वेपन, तो ऑप्शन सी। नेक्स्ट हो जाएगा it would be an exotic moment without rush engine, तो यहाँ पर एग्जॉटिक मोमेंट क्या है, तो एग्जॉटिक मोमेंट क्या है, moment of stillness. Why it would be exotic, exotic क्यों रहेगा, क्योंकि इस समय आप सभी को टाइम मिलेगा इंट्रोस्पेक्शन का। What would be the result of all being together, so इससे क्या होगा, तो इससे एक ब्रदरहुड की भावना यहाँ पर डेवलप होगी। सडन स्ट्रेंजनेस क्या रेफर करता है, तो सडन स्ट्रेंजनेस साइलेंस को रेफर करता है। तो फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपके कोई भी डाउट्स हो, सवाल या सुझाव हो, तो आप जरूर से उसको कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। दोस्तों आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस समय और भी ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है आपके लिए वीडियोस बनाने के लिए। सब्सक्राइब बटन के पास बने एक बेल आइकन को आप जरूर से दबा दीजिएगा ताकि हमारे चैनल की लेटेस्ट नोटिफिकेशंस आपसे मिस ना हो। तो दोस्तों धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।